हेलो एवरीवन, आप सभी का स्वागत है magnet brains Hindi medium में। मेरा नाम वेदांत है और मैं हूं आप सभी का English educator. So my dear students, आज हम क्या पढ़ने वाले हैं, चलिए एक नज़र देख लेते हैं। Class 7th English MP board Lohri lesson 11 explanation. अब जैसे कि यहाँ पर आप देख पा रहे हैं एक बड़ा प्यारा सा चित्र बना हुआ है। इस चित्र में एक महिला है और कुछ पुरुष लोग हैं। वो लोग क्या कर रहे हैं, जलती हुई आग के सामने क्या कर रहे हैं, नाच रहे हैं, गा रहे हैं, एंजॉय कर रहे हैं। तो अब आप लोग समझ चुके होंगे कि यहाँ पर क्या चल रहा है। यहाँ पर एक फेस्टिवल है Lohri का, वो चल रहा है यहाँ पर। और आप लोगों को मैं बता दूं कि ये पंजाबियों का फेस्टिवल होता है, ठीक है। तो चलिए अब हम स्टार्ट करते हैं explanation पार्ट। अब यहाँ पर पोम्स की कुछ स्टेंजा दी हुई है, उनको हम क्या करेंगे, रीड करेंगे, समझेंगे। यहाँ पर दिया है, down in the south the days are fine when January comes round, but up in the north and in the hills and so forth January is Lohri time. अब देखिए यहाँ पर क्या दिया हुआ है। सबसे पहले मैं आपको बता देता हूँ कि यहाँ पर बहुत अच्छे तरीके से जानकारी दी गई है किसके बारे में, साउथ के बारे में और नॉर्थ के बारे में। देखिए यहाँ पर दो जगहों की बात है, एक साउथ की और एक नॉर्थ की, है ना। तो यहाँ पर कहा जा रहा है कि down in the south the days are fine, यानी जो दक्षिण दिशा होती है, जो दक्षिण का एरिया है भारत का, वहां पर दिन जो होते हैं वो कैसे होते हैं, बहुत बढ़िया होते हैं, अच्छे होते हैं, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे लिखा है when January comes around but up in the north and in the hills and so forth January is Lohri time, है ना। अब देखिए जब जनवरी का समय आ जाता है, ठीक है, तो अगर हम नॉर्थ की बात करते हैं, नॉर्थ की एरिया की, तो वहाँ पर लोग क्या करने लगते हैं, Lohri का समय सेलिब्रेट करने लग जाते हैं, ठीक है। तो पूरे हिल्स और उसके आगे के जो एरिया है वो पूरी तरीके से क्या होते हैं, इस चीज़ में मग्न हो जाते हैं। तो ओवरऑल यहाँ पर क्या बताया गया है, यहाँ पर यही बताया गया है कि जनवरी का समय होता है Lohri का टाइम। Lohri क्या होता है, ये एक तरीके का फेस्टिवल होता है जो कि लोग क्या करते हैं, इसको एंजॉय करते हैं, ठीक है। तो आज हम उसी के बारे में और डिटेल में देखेंगे। तो इस स्टेंजा में इतने अच्छे तरीके से यही बताया गया है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। We gather up all twigs and leaves. अब देखिए यहाँ पर क्या लिखा है, वी गैदर अप ट्विग्स, है ना। अब देखिए ट्विग्स क्या होते हैं, टहनियाँ होती हैं। तो हम क्या करते हैं, गैदर करते हैं, इकट्ठा करते हैं ट्विग्स और लीव्स को, and wood of any sort, यानी अलग-अलग तरीके की जो लकड़ियां होती हैं उनको हम इकट्ठा कर लेते हैं। Soon we have a great big pile, और फिर हमारे पास क्या होता है, एक बहुत बड़ा पाइल। अब पाइल का मतलब होता है ढेर। And in just little while the flame will leap up high. अब देखो वो लोग क्या करते हैं, वो लोग ना Lohri के समय में सब कुछ इकट्ठा करके रख लेते हैं।
ठीक है, जो लकड़ियाँ होती हैं उनको इकट्ठा कर लेते हैं और उसको जला लेते हैं। अब जलाने के बाद क्या होता है, है ना, and just a while the flame will leap high. अब लीप हाई में लीप का मतलब क्या होता है, उछलना, है ना, बहुत जल्दी से ऊपर की ओर भपका मारती हैं, ठीक है। जो फ्लेम क्या होता है, जो आप लोगों ने देखा होगा आग की लपटें, तो आग की लपटें जो होती हैं वो भपका मारती हैं, ऊपर की ओर जाती हैं, ठीक है। जैसे इसको जलाते हैं, leap right into the sky, और क्या करती है, लीप करती है, उछलती है कहाँ पे, स्काई की ओर। तो आप देख सकते हो जैसे आग को जलाते हैं तो आग को जलाने के बाद क्या होता है, इसकी जो धुआं है वो ऊपर की ओर जाता है। तो यहाँ पर इन लाइनों में बहुत अच्छे तरीके से क्या बताया गया है, यहाँ पर बताया है कि Lohri के लिए लोग क्या करते हैं, लकड़ियों को इकट्ठा करते हैं, उसको जलाते हैं और उसकी जो आग है वो इतनी तेज होती है कि वो ऊपर तक आकाश तक को छूती है। यानी एक उदाहरण के तौर पर बताया कि कितना भव्य समारोह होता है वो। Nuts and sweet meats make the ornaments passing from hand to hand. I think everyone will agree with me. We have lovely customs in our land, don't we? अब देखिए यहाँ पर क्या कहा जा रहा है, जो नट्स होते हैं, स्वीट मीट्स होते हैं, वो और वो क्या होते हैं, वो ऑर्नामेंट्स होते हैं। अब देखिए यहाँ पर इसका मतलब क्या होता है, आभूषण। अब देखिए यहाँ पर आपको इस तरह सेंस में लेना है कि उस समय क्या करते हैं लोग, बहुत सी चीज़ें एक दूसरे को बांटते हैं, है ना। जब वो लोग नाच रहे होते हैं, गा रहे होते हैं, एंजॉय कर रहे होते हैं आग लगाकर, है ना, तो कुछ कुछ चीज़ें होती हैं, स्वीट मीट्स हो गया, ठीक है, मिष्ठान हो गए, नट्स हो गए, इन सबको क्या करते हैं, एक दूसरे को बांटते हैं और वो एक तरह से आभूषण का काम करते हैं। पासिंग फ्रॉम, और हाथों हाथ क्या होते हैं, बंटते जाते हैं, लोग बांटते हैं एक दूसरे को ऐसे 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 करके। I think everyone will agree with, मुझे ऐसा लगता है कि सब लोग क्या होंगे, एग्री करते होंगे मेरे से। We have lovely customs in our land, ठीक है, हमारे यहाँ कैसे कस्टम्स है, अब कस्टम्स क्या होता है, रिवाज। हमारे यहाँ बहुत प्यारे प्यारे रिवाज होते हैं, डोंट वी, है ना, मतलब क्या ऐसे नहीं है। तो यहाँ पर ही बोला जा रहा है, बहुत अच्छे तरीके से आप लोगों को बताया जा रहा है कि हमारे देश में ये बहुत ही प्यारे प्यारे इस तरह के कस्टम्स होते हैं, ऐसा नहीं है और भी बहुत सारे हैं, ठीक है। तो यहाँ पर बहुत अच्छे तरीके से हमको Lohri के बारे में बताया गया है। But bonfires consume a lot of woods. अब यहाँ पर अभी हम एंजॉयमेंट की बात कर रहे थे, अब हम आगे बढ़ रहे हैं और आगे आके क्या देख रहे हैं हम कि जो बॉनफायर्स हैं, उत्सवार्गी और अलाव, आप इसको इस तरह से भी ले सकते हो कि उत्सव अग्नि जो है ना, उत्सव अग्नि, जब हम बॉनफायर का मतलब इस तरह निकालते हैं कि जब कभी हम एंजॉय करते हैं तो आग लगा लेते हैं और आग लगाकर क्या करते हैं, इसको हम नाचते हैं गाते हैं। जापान में भी ऐसे ही किया जाता है। तो बहुत सारे उत्सव होते हैं जहाँ पे आगों का बहुत बड़ा रोल होता है, तो उसको हम उत्सव अग्नि कहते हैं। तो बॉनफायर्स कंज्यूम, वो क्या करती है, खर्च करती हैं अ लॉट ऑफ वुड, है ना। अब आप बोलोगे सर ये लॉट ऑफ वुड क्यों कंज्यूम होता है? देखो अगर बहुत बार आप वुड्स को यूज़ करोगे, बहुत सारी वुड्स को, अलग अलग तरह की वुड्स को, तो क्या होगा, जंगल की लकड़ी को काटना पड़ेगा और उससे क्या होगा, कहीं ना कहीं हमारे इन्वायरमेंट को नुकसान पहुंचेगा। तो bonfires consume a lot of wood for the environment ना, हमारे इन्वायरमेंट के लिए क्या है, कहीं ना कहीं इन्वायरमेंट से हम कितनी सारी वुड्स को ले लेते हैं। This is not so good, और ये क्या है, ये बिल्कुल भी बढ़िया नहीं है। The air gets polluted from all the smoke, so it is A problem folk. तो यहाँ पर क्या कहा जा रहा है, जो एयर होता है वो क्या होता है, पॉल्यूटेड हो जाता है, ठीक है, किसके कारण, स्मोक के कारण, धुएं के कारण, ठीक है। It is a problem folk, क्या ये एक समस्या है फोक। अब देखिए यहाँ पर आपको पता होगा कि हमारे यहाँ पे क्या होता है, बहुत सारे फोक डांसेस होते हैं, फोक कल्चर्स होते हैं, तो उनमें से एक कस्टम है। तो क्या ये एक प्रॉब्लम है हमारे लिए? क्योंकि कहीं ना कहीं क्या हो रहा है, ये क्वेश्चन यहाँ पे इसलिए राइज किया है, जैसे कि उदाहरण के तौर पे जब घोड़ा होता है, घोड़े को हम क्या करते हैं, घोड़े को शादी के समय में यूज़ किया जाता है ना, घोड़ा और घोड़ी। तो घोड़े के ऊपर क्या करता है, दूल्हा बैठता है, और जब दूल्हा जब बैठता है घोड़े के ऊपर तो घोड़े के सामने कितने पटाखे और कितने सारे क्रैकर्स हम जलाते हैं। तो लोग कहते हैं ना कि देखो हम अपने कस्टम्स और रीति रिवाज तो जमा रहे हैं, अच्छे तरीके से उसका फॉलो कर पा रहे हैं, लेकिन कहीं ना कहीं हम क्या कर रहे हैं, कहीं ना कहीं हम किसी को कष्ट दे रहे हैं। तो ऐसे रिवाज, ऐसे कस्टम्स, ऐसे फोक कहीं ना कहीं हमारे लिए समस्या तो नहीं है। I don't want to give up Lohri yet there must be a better way. वो बोलते हैं, जो यहाँ के राइटर हैं वो ये कहते हैं कि I don't want to give up, मैं ना गिव अप नहीं करना चाहता, मैं छोड़ना नहीं चाहता हूँ Lohri, yet there must be better way. यहाँ पे Lohri से और बढ़िया कोई अच्छा तरीका होगा टू सेलिब्रेट विंटर्स पासिंग, है ना। क्यों? क्योंकि अब हमको पता है कि विंटर पास हो रहा है ना, तो celebrate winters passing, not what do you have to say, let's burn our hatred instead wood and send it up in flames for good. अब यहाँ पर क्या कहा जा रहा है देखिए ना, to celebrate winter is passing, no now what do you have to say, अब तुमको क्या कहना है क्योंकि विंटर तो पास हो ही रहा है, है ना। लेट्स बर्न आवर हेट्रेड, हम क्या करते हैं, इससे बढ़िया ये है कि हम हेट्रेड जो है ना, हमारे अंदर की जो नफरत है उसको हम हटा देते हैं इंस्टेड ऑफ वुड। चलो ठीक है, वुड को हटाने से बेटर है कि हम अपने अंदर की नफरत को ही जला दें, ठीक है। And send it up in flames for good, और उन फ्लेम्स को अच्छाई के लिए क्या करें, ऊपर उछालें, भेजें। तो यहाँ पर बात घूम फिर कर यही आ रही है, यही किया जा रहा है यहाँ पर कि कहीं ना कहीं जो पोएट के माइंड में ये चल रहा है कि अब जो समय है वो बीतता जा रहा है और हमको क्या करना चाहिए, हमको ऐसे प्रयास करने चाहिए जिसके चलते हम क्या कर सकें, जिसके चलते हम अपने भीतर की जो गलत चीज़ें हैं उनको जला के भस्म कर दें। जैसे रावण के साथ भी हम यही करते हैं, रावण को जलाने का मतलब अपने अंदर की बुराइयों को जला देना। तो वही चीज़ यहाँ पर बताई गई है, ठीक है। तो इसी के साथ ये वाला चैप्टर जो है हमारा ओवर हो गया। अगर कोई और भी डाउट्स हैं आपके माइंड में तो आप लोग क्या कर सकते हैं, कमेंट सेक्शन में कमेंट कर कर बता सकते हैं। एक और अन्य जानकारी, सारे टॉप कोर्सेज अवेलेबल हैं, ठीक है डियर स्टूडेंट्स। आप हमारे वीडियो को लाइक करो, शेयर करो, सब्सक्राइब करो। आपका धन्यवाद।